अंबिकापुर शहर में कल ज्वेलरी की दुकान में 60 लाख की चोरी हुई और देर शाम गांधीनगर थाने के समीप दुकान में घुसकर संचालक से मारपीट कर लूटपाट की घटना सामने आई थी, जिसको देखते हुए कैट सरगुजा ने रेंज आईजी को ज्ञापन सौंपा है। सरगुजा सहित संभाग में आपराधिक प्रकरण तेजी से बढ़ रहा है। आए दिन चोरी की घटनाएँ सामने आ रही हैं, जिसको देखते हुए CAT Surguja Chhattisgarh chamber of commerce and industry Surguja के द्वारा रेंज आईजी कार्यालय पहुंचकर बढ़ते आपराधिक प्रकरण को कम करने की मांग को लेकर सरगुजा रेंज आईजी अजय कुमार यादव को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन सौंपने के दौरान सरगुजा के जिलाध्यक्ष रविंद्र तिवारी ने बताया कि जिले में पुलिस व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, चोरी सहित मारपीट की कई घटनाएँ सामने आ रही हैं, जिससे रात्रि में होने वाले पुलिस की गश्त पर भी सवाल उठ रहे हैं। पुलिस का भय लोगों के मन से निकलता जा रहा है। इसका उदाहरण बीते दिन हुए दो मामले से साबित होता है। कोतवाली थाने से चंद कदमों की दूरी पर स्थित ज्वेलरी की दुकान पर 60 लाख की चोरी, गांधीनगर थाने से चंद कदमों की दूरी पर स्थित दुकान संचालक से दुकान में घुसकर मारपीट व लूट की वारदात साबित करता है कि शहर में पुलिसिंग की क्या व्यवस्था है।
देखिए, पूरे सरगुजा संभाग में पुलिसिंग की जो लचर व्यवस्था है, कानून व्यवस्था है, उसको लेकर आज हम लोग माननीय आईजी साहब को ज्ञापन दिए हैं, जिसमें आज व्यवसाय की स्थिति ये हो चली है कि दुकान में घुस के मारपीट हो रहा है। कल गांधीनगर में एक हमारे व्यवसायी के साथ कुछ अज्ञात असामाजिक तत्वों ने मारपीट किया है। इसके साथ साथ अभी जो चोरी हुई है, कल सत्तर लाख की एक हमारे ज्वेलरी शॉप में चोरी हो गई है। तो इन्हीं सब विषयों को लेकर माननीय पुलिस के महानिरीक्षक आए हुए उनका स्वागत भी किए हैं और उनसे मांग भी किए हैं कि कानून की व्यवस्था को यहाँ पर दुरुस्त किया जाए, क्योंकि पुलिस का जो यहाँ पर रुख है वो बहुत नकारात्मक रहा है। आज तक यहाँ कानून का व्यवस्था पूरा चरमरा गया है। उसी के संदर्भ में आज माननीय आईजी साहब से हम लोगों ने मिला है और उनको ज्ञापन दिए हैं। पिछले हम लोग दो ढाई सालों से इस चीज़ को देख रहे हैं कि जो अच्छे पुलिसकर्मी हैं उनको लाइन पे रखा गया है और जो काम करने वाले लोग नहीं हैं, जिनका पुलिसिंग में कोई रुचि नहीं है और वो जो नशे की हालत में रहते हैं, उन लोग को थाने में पदस्थ किया गया है, जिसकी वजह से कानून व्यवस्था चरमराई गई है। इसीलिए माननीय महोदय से हम लोगों ने मांग किया है कि जो काम करने वाले पुलिस के अधिकारी हैं, टीआई हैं, जो लाइन पे अटैच हैं, उनको थाने में बैठाया जाए और पुलिसिंग को टाइट किया जाए।
जिले सहित संभाग के पुलिस व्यवस्था दुरुस्त करने की मांग कैट सरगुजा के द्वारा की गई है। इन बातों को लेकर रेंज आईजी ने कहा है, जो भी बातें सामने आई हैं उनको देखते हुए जिले सहित संभाग में पुलिसिंग व्यवस्था दुरुस्त करने का हर संभव प्रयास किया जाएगा।
क्या मामला था?
आज चैम्बर ऑफ जो Confederation of All India Traders and Chhattisgarh Chamber of Commerce Surguja जो व्यापारी संघ है, इनके प्रतिनिधि आए थे, इनसे मुलाकात हुई है। और मेनली जो जो व्यापारिक प्रतिष्ठानों में कुछ चोरी की घटनाएँ या कुछ मारपीट की घटनाएँ पुराने समय में हुई हैं, उसको लेकर के उन लोगों ने चिंता जताई है और बताया है, अंबिकापुर के कुछ केसेस का जिक्र किया है, तो उनसे डिटेल में चर्चा हुई है और सभी केसेस जो हुए हैं उनको सॉल्व करने के बारे में उनका रिक्वेस्ट है। प्लस उनके द्वारा ये बताया गया है कि कुछ घटनाओं को लेकर के थोड़ा सा एक संशय की जो स्थिति होती है तो उन सभी को दूर करने का प्रयास किया जाएगा और इस हेतु मैंने एसपी को निर्देशित भी किया है। उसके साथ साथ जो पुलिसिंग के भी कुछ इश्यूज़ पे उन लोगों ने बातें रखी हैं, अच्छी चर्चा हुई है और पुलिस कर्मियों के साथ भी मारपीट की कुछ घटनाओं के बारे में मुझे अवगत कराया है और पुलिस कर्मियों द्वारा नशे में कुछ हरकतें किए जाने के बारे में बताया है। दोनों चीज़ें बर्दाश्त के योग्य नहीं हैं और इसमें एसपीज़ को हम स्पष्ट रूप से बताएंगे। प्लस जो इनडिसिप्लिन्ड बिहेवियर वाले कार्मिक हैं उनके ऊपर भी कार्रवाई होगी और पुलिसिंग में कोई अगर सही काम कर रहा है पुलिस का अधिकारी कर्मचारी तो सरगुजा रेंज की पुलिस उसके साथ है और उसको सही ढंग से हम फिर अंजाम तक ले जाएंगे कार्रवाई करेंगे।